नमिश्कार दूस्तों एक फिर से आपको स्वागत है हमारी यूटूब चैनल मिश्टर हेल्थ गुरू में तो दूस्तों आज की इस वीडियो में दस्त के घरेलू नुस्को के बारे में हम जानने वाले हैं यदि आपको दस्त हो गया है तो आप किस तरीके से घरेलू नुस्को को आजमा कर अपने दस्त की समस्या को ठीक कर सकते हैं वैसे तो दस्त एक आम बीमारी है जो किसी को भी हो सकती है दस्त की वैसे व्यक्ति कपजोर हो जाता है और अगर सही वक्त पर उसको इलाज ना मिला तो होस्पीटल में भरती भी होना पड़ सकता है इस कारण आमतोर पर जब किसी को भी दस्त की समस्या हो जाती है तो सबसे पहले उसे दवाई का सेवन करना चाहिए यदि दवाई का सेवन करने से उसका दस्त नहीं सही होता है या फिर दवाई काम नहीं करती है तो उसे घरेलुन उसको को आजमाना चाहिए जातर लोग घरेलों उसको को आज माने से डरते हैं लेकिन आवरुवेद में दस्त को रोकने के अनेक घरेलों उसको को बताया गया है चली मैं आपको उन उपायों से अवगत कराता हूँ लेकिन उपाय बताने से पहले मैं आपको दस्त के कुछ कारण बताता हूँ मल को जादा देर तक रोकने के कारण या पाचन सकती कमजोर होने के कारण भी आपको दस्त लग सकता है अत्यधर तेल, मिर्च, मसाला वाला खाने का सेवन करने से भी दस्त हो सकता है मैं आपको दो घरिलू नुसकों के बारे में बताने वाला हूँ जिनसे आपका दस्त सही हो जाएगा आपको पता ही होगा दस्त में मरीज को जाद से आदा प्यास लगने लगती है इस कारण से उसे पानी की जरुवत पड़ती है ऐसी इस्तती में एक लीटर पानी में एक चम्मच सूखा धनिया उबाले जब आधा पानी भाब बन कर उड़ जाए तो पानी को छान कर ठंडा कर ले इससे थोड़ी-थोड़ी मात्रा में रोगी को पिलाए ऐसा करने से रोगी का दस्त जल्दी सही हो जाता है और सरीर में पानी की कमी भी पूरी हो जाती है अब दोस्तो बात कर लेते हैं दूसरे घरेलू नुसके की दोस्तो आपको एक कप ताजे पानी में एक छोटा चम्मच निब्बू का रस मिला लेना है रोज सुबा सुबा या शाम को या दुपहर में जब भी आपको दस्त लगा हो खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद आपको उसे पीना है ऐसा करने से दस्त की समस्या में आपको काफी अराम मिलेगा और आपका दस्त जल्दी से जल्दी सही होगा और आपकी अन्य समस्याओं में भी यह गरेलून उसका कारगर होता है तो दोस्ते यार यह थी आज की हमारी वीडियो वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा